Hello friends, I am doctor Pankaj और आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं डाइजेशन एंड एब्जॉर्प्शन का थर्ड वीडियो। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे वीडियो को प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए, ठीक है। हमारा चैनल है उसको सब्सक्राइब कीजिए, वहाँ पे आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेलिस्ट हैं जहाँ पे जाके और भी अच्छी वीडियोस देख सकते हैं। और हमारा एक NEET UG GURU के नाम से एक फेसबुक ग्रुप है, आप चाहें तो उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे हम latest information and MCQs post करते रहते हैं। देखिए इस वीडियो का आप लोग प्लीज़ ध्यान से और पूरा देखिएगा, क्योंकि मैं बैट लगाता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो ये NCERT की जो लैंग्वेज है ना बुक की काफ़ी टफ होती है, पर इस वीडियो को देखने के बाद आपको NCERT की हर एक चीज़ समझ में आएगी और NCERT से आने वाला एक भी एमसीक्यू आपका रॉन्ग नहीं होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए आज हम लोग डिस्कस करते हैं सबसे पहले कि भाई जो हमारी गट होती है, गट का मतलब होता है उसमें सब कुछ आता है। गट के अंदर आपका ईसोफेगस आएगी, स्टमक आएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन आएगी, लार्ज इंटेस्टाइन आएगी, सब कुछ आएगा। गट मीन्स एलिमेंट्री कैनाल। तो जो गट की ना कुछ लाइनिंग्स होती हैं, एक बेसिक स्ट्रक्चर है गट का, तो हम देखते हैं वो एलिमेंट्री जो बेसिक स्ट्रक्चर है क्या। तो देखिए आप इसको इमेजिन कर सकते हैं जैसे एक पाइप की तरह, और जिस पाइप के चारों तरफ डिफरेंट लेयर्स हैं। तो पाइप के बीच में क्या होता है भाई, ल्यूमेन होता है। तो सबसे पहले ल्यूमेन होगा, बीच में आपके ल्यूमेन है। ल्यूमेन के बाद जब आप अंदर से बाहर की तरफ आएंगे तो वहां पे जो सबसे पहली जो आपकी लेयर आएगी ना, वो लेयर आएगी आपकी म्यूकोसा। ओके, सबसे पहली लेयर आएगी आपकी म्यूकोसा। म्यूकोसा के बाद आएगी आपकी सब म्यूकोसा, और सब म्यू और जो सब म्यूकोसा के बाद जो तीसरी लेयर है वो आएगी आपकी मस्कुलरिस। तो मस्कुलरिस आपकी तीसरी लेयर है। एक बात ध्यान देने वाली है कि मस्कुलरिस की ना, मस्कुलरिस के दो पार्ट होते हैं एक्चुअली, इसमें मसल्स होती हैं। तो जो इसमें इनर मसल्स होती हैं वो सर्कुलर होती हैं और आउटर जो होती हैं वो लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। ये एमसीक्यू बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप हमेशा याद रखिएगा। कभी भी एमसीक्यू आए कि भाई मस्कुलरिस में सर्कुलर मसल कहाँ होती हैं, तो आपको बोलना है इनर, और अगर कोई पूछे कि भाई लॉन्गिट्यूडनल मसल्स कहाँ होती हैं तो आउटर होती हैं। तो हमेशा अंदर की तरफ ये जो है पहले आपकी क्या होंगी, सर्कुलर होंगी, बाहर फिर लॉन्गिट्यूडनल होंगी। अच्छा, आखिरी और चौथी लेयर आपकी सीरोसा। तो सबसे बाहर वाली लेयर है सीरोसा। तो आप देखिए कभी भी क्वेश्चन आ सकता है अंदर से बाहर की तरफ, बाहर से अंदर की तरफ। तो अगर अंदर से बाहर की तरफ जाएंगे तो सबसे पहले म्यूकोसा, फिर सब म्यूकोसा, फिर मस्कुलरिस और बाद में सीरोसा। वहीं आप बाहर से अंदर की तरफ आएंगे तो आपका सबसे पहले आएगी सीरोसा, फिर आएगा मस्कुलरिस, फिर सब म्यूकोसा, फिर म्यूकोसा और आखिरी में ल्यूमेन। तो ये जो आपको सीक्वेंस है हमेशा याद रखना है। अब ये एक स्टमक का डायग्राम है, यहाँ पे ही हमने डिफरेंट डिफरेंट लेयर शो किए हैं। तो सबसे अंदर ल्यूमेन होता है, उसके बाद म्यूकोसा होती है, उसके बाद सब म्यूकोसा होती है, सब म्यूकोसा के बाद होती है मसल लेयर जिसको आप मस्कुलरिस बोलते हैं। इसमें इनर सर्कुलर और आउटर लॉन्गिट्यूडनल, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, और आखिरी में सीरोसा होती है। तो ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है। अब ये डायग्राम देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से देखिएगा।
तो देखिए सबसे पहली लेयर थी मेरी म्यूकोसा। तो म्यूकोसा भी ना तीन पार्ट में डिवाइड होती है। सबसे पहले उसका एपिथेलियम होता है, उसके बाद एक कनेक्टिव टिश्यू सॉफ्ट टिश्यू होता है जिसको हम लोग बोलते हैं लेमिना प्रोप्रिया, और बाद में एक पतली सी मसल लेयर होती है जिसको हम लोग बोलते हैं मस्कुलरिस म्यूकोसा। ठीक है, तो तीन लेयर हो गई, एपिथेलियम, लेमिना प्रोप्रिया और मस्कुलरिस म्यूकोसा। अब यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो आपकी म्यूकोसा होती है ना उसके अंदर कुछ ग्लैंड्स भी होती हैं जिनको बोलते हैं ग्लैंड्स इन म्यूकोसा। तो ये भी, ये बात भी आपको याद रखनी है। और म्यूकोसा के अंदर क्या होता है, म्यूकोसा के अंदर होता है लिम्फेटिक टिश्यू। तो ये हो गया लिम्फेटिक टिश्यू और यहाँ पे हो गई ये आपकी ग्लैंड्स हो गई, और ये ग्रीन वाला जो शो कर रहे हैं ये हो गया आपके लिम्फेटिक टिश्यू। तो आपको याद रखना है कि जो म्यूकोसा है उसके अंदर जो लेमिना प्रोप्रिया है उसके अंदर मसल, उसके अंदर आपकी कुछ ग्लैंड होंगी और आपका लिम्फेटिक्स होंगी। नेक्स्ट लेयर थी आपकी सब म्यूकोसा। तो देखिए सब म्यूकोसा के अंदर भी एमसीक्यू का आएगा कि सब, कि सब म्यूकोसा के अंदर क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। तो एक इंपॉर्टेंट चीज़ होती है सब म्यूकोसा के अंदर कुछ ग्लैंड्स होती हैं जिनको बोलते हैं सब म्यूकोसल ग्लैंड्स। ठीक है, कुछ ग्लैंड्स होती हैं जिनको सब म्यूकोसल ग्लैंड बोलते हैं। और क्या होता है, एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है, हमेशा एक एमसीक्यू आता है कि भाई प्लेक्सस ऑफ मिजनर्स कहाँ होता है, ठीक है, या फिर इसको बोलते हैं सब म्यूकोसल प्लेक्सस। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है कि सब म्यूकोसल प्लेक्सस या प्लेक्सस ऑफ मिजनर ये होता है आपका सब म्यूकोसा के अंदर, कभी भी इसको गलत मत कीजिएगा। ओके, तो ये आपकी इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। और इसके अंदर क्या होगा, और क्या होगा, कुछ कुछ सबम्यूकोसा की ग्लैंड हमने देख ली, तो सबम्यूकोसा के अंदर कुछ ग्लैंड्स हैं और सबम्यूकोसस प्लेक्सस। ठीक है, देखो प्लेक्सस क्या होता है, प्लेक्सस होता है, प्लेक्सस का आप मतलब समझ सकते हो कि जाल, एक जाल है एक तरीके का। तो ये सबम्यूकोसल प्लेक्सस या प्लेक्सस ऑफ मिजनर्स को है ना, ये मैं इसको ग्रीन कलर से दिखा देता हूँ। ये जो नर्व्स हैं ये एक्चुअली नर्व का एक जाल होता है जिसको हम लोग प्लेक्सस बोलते हैं। तो ये कुछ नहीं है, ये जस्ट एक नर्व का एक जाल है। तो याद रखना कि सबम्यूकोसल प्लेक्सस या प्लेक्सस ऑफ मिजनर नर्व्स का एक जाल होता है जो कि सबम्यूकोसा में होता है। अब नेक्स्ट लेयर थी आपकी मस्कुलरिस। आप लोगों को पहले ही पता है कि इसमें इनर जो लेयर होती है वो सर्कुलर होती हैं और आउटर जो होती हैं वो लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। यहाँ पे कुछ नहीं होती, बस मसल्स होती हैं। इनर सर्कुलर, आउटर लॉन्गिट्यूडनल, कभी गलत मत करना, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ है कि मेडिकल साइंस में एक टर्म यूज होता है माइंट्रिक। देखो माइंट्रिक का मतलब होता है मसल। अगर कहीं भी टर्म यूज हो रही है ना माइंट्रिक, जैसे यहाँ पे हम यूज करते हैं माइंट्रिक प्लेक्सस, तो माइंट्रिक का मतलब समझ जाना, माइंट्रिक का मतलब बात हो रही है आपकी मसल्स की। ओके, माइंट्रिक का मतलब होता है मसल्स। तो यहाँ पे एक नर्व का एक जाल होता है जिसको प्लेक्सस बोलते हैं, जो कि मस्कुलरिस लेयर के अंदर है। तो क्योंकि यहाँ पे मसल्स हैं इसीलिए इसका नाम रखा माइंटरिक, और क्योंकि नर्व का जाल है तो इसलिए इसको बोलते हैं प्लेक्सस। तो ये हो गया माइंट्रिक प्लेक्सस। तो कभी भी अगर क्वेश्चन आए कि माइंट्रिक प्लेक्सस कहाँ होता है, तो माइंट्रिक प्लेक्सस होता है आपका मस्कुलरिस लेयर के अंदर, मतलब कि थर्ड नंबर की लेयर के अंदर। जबकि जो प्लेक्सस ऑफ मिजनर होता है या सब म्यूकोसल प्लेक्सस, वो सब म्यूकोसा के अंदर होता है। तो ये एमसीक्यू कभी गलत नहीं होना चाहिए।
नेक्स्ट लेयर आती है आपकी सीरोसा। तो सीरोसा में बेसिकली दो पार्ट होते हैं, एक तो एरियोलर कनेक्टिव टिश्यू होता है और दूसरा बाहर का एपिथेलियम होता है। अच्छा, एक बात आपको बता दूं कि हमारी जो इंटेस्टाइन होती है ना बड़ी लंबी होती है, स्मॉल इंटेस्टाइन लार्ज, तो उसको ना हमारे हमारी जो बॉडी कैविटी है उसके अंदर एक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम लोग बोलते हैं मिजेंट्री। मिजेंट्री ना इसको लटका के रखता है, आप इंग्लिश में बोलते हैं इसको सस्पेंड करके रखता है, सस्पेंशन का काम करता है। तो जो मिजेंट्री होती है एक टाइप का सॉफ्ट टिश्यू है। अब मिजेंट्री के अंदर ना कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स होते हैं। क्या होते हैं? एक तो आर्टरी रहती है, वेन वेन रहती है और नर्व रहती हैं, ठीक है। ये जो रेड वाला चीज़ है ना, ये रेड हम मेडिकल साइंस में रेड जो है ना आर्टरी को दिखाते हैं, तो रेड कलर की आर्टरी है, ओके, येलो कलर की आपकी नर्व है और ब्लू कलर से हम वेन दिखाते हैं। तो हमेशा याद रखना मिजेंट्री के अंदर अगर कोई भी बोले कि हमारी जो इंटेस्टाइन है वो कैसे बॉडी कैविटी के अंदर किसके सपोर्ट में रहती है, तो आपको आंसर करना है मिजेंट्री। मिजेंट्री उसको सपोर्ट करके रखती है और उसके अंदर होता क्या क्या है मिजेंट्री के अंदर आर्टरी, नर्व एंड when. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, आपको हमेशा याद रखना है। ये एक और कट सेक्शन है, ये फिर से हम उसको रिवाइज कर रहे हैं कि जो गट का सेक्शन है सेंटर में ल्यूमेन होता है, फिर म्यूकोसा होती है, म्यूकोसा के तीन पार्ट, पहला एपिथेलियम सबसे अंदर, उसके बाद लेमिना प्रोप्रिया, उसके बाद मस्कुलरिस म्यूकोसा, उसके बाद नेक्स्ट लेयर आएगी सब म्यूकोसा, ओके, सब म्यूकोसा के अंदर सब म्यूकोसल ग्लैंड्स होती हैं। नेक्स्ट लेयर आएगी मस्कुलरिस। तो मस्कुलरिस जो यहाँ पे इसने मस्कुलरिस एक्सटर्ना के नाम से लिखा है, चाहे आप मस्कुलरिस बोलो या मस्कुलरिस एक्सटर्ना बोलो एक ही बात है। उसके अंदर होती हैं इनर मसल जो कि सर्कुलर होती हैं और आउटर मसल जो कि लॉन्गिट्यूडनल होती हैं। तो ये आपको हमेशा याद रखना है, कभी गलत मत कीजिएगा इसको, ये आपको MBBS में एंड तक काम में आएगा हमेशा। तो यहाँ पे थ्यो-, थोड़ी सी थ्योरी देख लेते हैं NCERT की, कि एलिमेंट्री कैनाल जो होती है ना उसकी जो वॉल होती है, अगर उसको देखा जाए ईसोफेगस से लेके रेक्टम तक, वो पूरा ऊपर ईसोफेगस से लेके आखिरी में एंड रेक्टम तक, वो चार लेयर्स में डिवाइड होती है जो हमने अभी डिस्कस करी, जिसमें सबसे बाहर है सीरोसा, उसके अंदर है मस्कुलरिस, उसके अंदर है सबम्यूकोसा और सबसे अंदर की तरफ है म्यूकोसा। तो ये आपको सीक्वेंस पता होना चाहिए, ओके, या तो अंदर से बाहर या बाहर से अंदर। ऐसी अगर आप बोलो कि भाई अंदर से बाहर की तरफ बताओ तो सबसे अंदर ल्यूमेन के पास म्यूकोसा, फिर उसके बाहर सबम्यूकोसा, फिर उसके बाहर मस्कुलरिस और उसके बाहर सीरोसा। तो ये सीक्वेंस आपको पता होना चाहिए। अच्छा, सीरोसा क्या है? सीरोसा जो है ना आपकी आउटर मोस्ट लेयर होती है, और ये कभी-कभी एमसीक्यू आता है कि भाई सीरोसा किससे बनी होती है, तो सीरोसा बनी होती है मीजोथेलियम से। हमेशा आंसर आप ठीक कीजिएगा, मीजोथेलियम। मीजोथेलियम क्या होता है? तो मीजोथेलियम कुछ नहीं होता, वो एक स्पेशल टाइप का एपिथेलियम होता है जो कि विसरल ऑर्गन्स को कवर करता है। अब आप पूछोगे कि सर विसरल ऑर्गन का मतलब क्या होता है, तो विसल, तो विसरल ऑर्गन का मतलब होता है वो ऑर्गन जो हमारी बॉडी कैविटी के अंदर होते हैं, जैसे कि स्टमक हो गया, large intestine, small intestine, liver, pancreas. तो इन सारे के सारे स्ट्रक्चर्स के बाहर ना एक सीरोसा की एक कवरिंग होती है जो कि एक मीजोथेलियम से बनी होती है। और क्या क्या होता है उसके साथ, थोड़ा सा कनेक्टिव टिश्यू होता है। तो ये आप हमेशा याद रखना कि सीरोसा जो है वो मीजोथेलियम से बनी होती है और वो आउटर मोस्ट लेयर है।
नेक्स्ट आप एक पॉइंट देखते हैं मस्कुलरिस के बारे में। तो मस्कुलरिस जो लेयर है ना, जो कि हमने तीसरी देखी थी, जिसमें कि अंदर इनर सर्कुलर मसल्स थी और बाहर की तरफ आउटर लॉन्गिट्यूडनल लेयर थी। तो ये जो मसल्स होती है ना, ये स्मूथ मसल्स होती हैं। हमेशा याद रखना मसल्स दो टाइप की होती हैं, स्मूथ एंड स्केलेटल। तो यहाँ पे हमेशा याद रखना, यहाँ जो मसल्स हैं ना, ये स्मूथ मसल्स हैं, कभी एमसीक्यू गलत मत करना। अच्छा, NCERT में एक लाइन लिखी है कि हमारी बॉडी के कुछ रीजन में ना ऑब्लिक मसल्स भी होती हैं, इसी लेयर के अंदर, मतलब मस्कुलरिस लेयर के अंदर कहीं कहीं ऑब्लिक मसल भी होती है। तो ये एक यूनिक सा फीचर है, आप हमेशा याद रखना, NCERT में दिया हुआ है कि कुछ रीजन में ऑब्लिक मसल्स भी होती हैं। अच्छा, जो सब म्यूकोसल जो लेयर होती है वो कैसे बनती है भाई? उसमें होता है एक तो लूज कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसके अंदर नर्व, ब्लड वेसल्स और लिम्फ वेसल्स होती हैं। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट देखिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जो ड्यूडेनम होती है ना, ड्यूडेनम के अंदर ना कुछ ग्लैंड्स होती हैं, वो कहाँ प्रेजेंट होती हैं? सब म्यूकोसल ग्लैंड, वो सब म्यूकोसा के अंदर होती हैं। तो हमने पहले भी देखा था कि सब म्यूकोसा के अंदर कुछ ग्लैंड्स होती हैं, पर ड्यूडेनम के अंदर वो बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्लैंड होती हैं जो कि सब म्यूकोसा में होती हैं। ओके, नेक्स्ट के जो इनर मोस्ट लेयर होती है ना, ल्यूमेन के जस्ट पास में जो लेयर होती है एलिमेंट्री कैनाल में, उसको बोलते हैं म्यूकोसा। ठीक है, कुछ ऑर्गन्स के अंदर ना ये म्यूकोसा ना मॉडिफाइड हो जाती है, मतलब कि कुछ ऑर्गन्स के अंदर ये जो म्यूकोसा लेयर है ये इरेगुलर फोल्ड के तौर पे मॉडिफाई हो जाती है, जिसको हम बोलते हैं रूगी। जैसा हमने बोला था कि मैंने पिछले पिछली जो वीडियो था उसमें बताया था कि स्टमक के अंदर कुछ फोल्ड होते हैं जिनको हम रूगी बोलते हैं। तो कभी गलत मत करना, कभी भी आए कि रूगी जो है वो कहाँ होते हैं, तो रूगी स्टमक के अंदर होते हैं और वो इरेगुलर फोल्ड होते हैं जो कि म्यूकोसा का ही मॉडिफिकेशन है। हमेशा याद रखना, जो आपके रूगी होते हैं या इरेगुलर फोल्ड होते हैं स्टमक के, वो म्यूकोसा का ही एक मॉडिफिकेशन है, वो म्यूकोसा से ही बने होते हैं। जैसे स्टमक में रूगी होते हैं, ऐसी स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, फिंगर लाइक फोल्डिंग्स होती हैं जिनको हम लोग विलाई बोलते हैं, वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर होती हैं। ओके, तो कभी भी आए कि विलाई कहाँ होती है, तो विलाई स्मॉल इंटेस्टाइन में होती हैं, और रूगी कहाँ होते हैं, तो रूगी स्टमक में होते हैं। ये देखो, ये एक स्मॉल इंटेस्टाइन का एक डायग्राम है जिसमें कि विलाई दिखाई गई है। ये म्यूकोसा है जो कि फोल्ड के फॉर्म में, ये देखो, ये ये फोल्ड के फॉर्म में, ये फोल्ड के फॉर्म में म्यूकोसा है। ओके, मैं एक बार फिर से कर देता हूँ। ये फोल्ड जो बने हुए हैं, इस फिंगर लाइक फोल्ड, इसको हम लोग बोलते हैं विलाई। तो म्यूकोसा जो है फोल्ड के फॉर्म में है जिसको हम लोग विलाई बोलते हैं। ओके, यहाँ पे आप देखोगे कि ये जो विलाई है नीचे की तरफ गई और एक डिप बनाया इसने, इसको बोलते हैं क्रिप्ट, क्रिप्ट ऑफ लीवरकन बोलते हैं। तो कभी भी आए कि क्रिप्ट्स कहाँ पे होते हैं, तो क्रिप्ट आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में होते हैं जिनको बोलते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लीवरकन। ओके, अब देखिए हर विलाई के अंदर ना कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, कुछ एमसीक्यूज देख लेते हैं। एक क्वेश्चन होता है कि लैक्टियल कहाँ होती है। देखो लैक्टियल एक स्पेशल वेसल होती है जो कि विलाई के अंदर, ये जो येलो कलर से दिखाई है ना, ये जो येलो कलर से जो दिखा रखी है ये वाली, ये जो वेसल है इसको हम लोग बोलते हैं लैक्टियल। और लैक्टियल की खास बात क्या है कि लैक्टियल के अंदर क्या होता है, लैक्टियल के अंदर लिम्फ होता है। ठीक है, हमारी बॉडी में एक ब्लड होता है, एक लिम्फ होता है, तो लैक्टियल के अंदर क्या होता है, लिम्फ होता है। हमेशा याद रखना, कभी भी एमसीक्यू आए, पहला एमसीक्यू आएगा कि भाई लैक्टियल होती कहाँ है, तो लैक्टियल जो होती है वो स्मॉल इंटेस्टाइन की विलाई के अंदर होती है और लैक्टियल के अंदर होता क्या है, तो लैक्टियल के अंदर क्या होता है, लिम्फ होता है। लैक्टियल के अंदर लिम्फ होता है, हमेशा याद रखिएगा इस चीज़ को। और क्या होती है विलाई के अंदर, विलाई के अंदर कैपिलरीज भी होती हैं। कैपिलरीज एक स्मॉल वेसल्स होती हैं जो कि ब्लड कैरी करती हैं। तो ये जो रेड कलर से जो दिखाया है, जो रेड कलर वाली ये जो है, ये इसमें आटे, इसमें ऑक्सीजनेटेड ब्लड है, और जो ब्लू वाला दिखाया है इसमें डीऑक्सीजनेटेड ब्लड है। तो आपको ये भी बात यहाँ पे याद रखनी पड़ेगी। अच्छा, इंपॉर्टेंट चीज़ कुछ थ्योरी देख लेते हैं कि जो आपकी ये जो सेल्स होती हैं जो कि विलाई को, विलाई देखिए जो विलाई थी ना, विलाई एक फोल्ड जैसा स्ट्रक्चर होता है। इस विलाई के ऊपर भी ना छोटी छोटी सेल्स होती हैं जो उसको लाइन करती हैं। उस विलाई के ऊपर भी छोटी छोटी सेल्स होती हैं जो उसको लाइन करती हैं। ओके, और ये जो सेल्स होती हैं, इन सेल्स के ऊपर ना कुछ माइक्रोस्कोपिक प्रोजेक्शंस होते हैं। उन प्रोजेक्शंस को हम लोग बोलते हैं माइक्रोविलाई। मतलब विलाई, विलाई के ऊपर सेल और उसके ऊपर भी छोटे छोटे प्रोजेक्शन जिनको हम लोग बोलते हैं माइक्रोविलाई, जिसकी वजह से ये कैसा दिखता है, ब्रश बॉर्डर जैसा दिखता है। तो कभी भी कोई क्वेश्चन आए कि भाई ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस कहाँ होती है, तो ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस होती है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये विलाई का स्ट्रक्चर है, ये आपकी विलाई है, यहाँ पे क्रिप्ट ऑफ लीवरकन है। अब इस विलाई का ना मैग्नीफाई व्यू ये दे रखा है, तो यहाँ ये डिफरेंट डिफरेंट सेल्स हैं और सेल्स के ऊपर आप देखिए छोटे छोटे प्रोजेक्शंस है, छोटे छोटे हेयर जैसे प्रोजेक्शन है जिसको हम लोग माइक्रोविलाई बोलते हैं। और इस माइक्रोविलाई की वजह से यहाँ पे ब्रश बॉर्डर अपीयरेंस, जैसा कि ब्रश, टूथ ब्रश जो होता है उस टाइप का अपीयरेंस है। और ये जो सेल्स जो विलाई को जो कवर करती हैं उनको हम लोग बोलते हैं एंटेरोसाइट। देखो मेडिकल में एंटेरो का मतलब होता है इंटेस्टाइन, ओके, एंटेरो का मतलब होता है इंटेस्टाइन। तो एंटेरोसाइट का मतलब क्या हो गया कि इंटेस्टाइन के अंदर वाली सेल्स। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ आप याद रखिएगा। तो एक बात है कि भाई नेचर ने ऐसा बनाया क्यों, एक तो पहले से ही विलाई थी, उसके ऊपर कुछ माइक्रोस्कोपिक प्रोजेक्शन दे दिए जिनको हम लोग माइक्रोविलाई बोलते हैं। तो इससे फ़ायदा क्या हो, इससे फ़ायदा ये होता है कि इससे सरफेस एरिया बढ़ जाता है इंटेस्टाइन का, और जब जितना ज़्यादा सरफेस एरिया होगा ना उतना ही ज़्यादा फूड का एब्जॉर्प्शन आसानी से होगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है, ओके। उसके बाद आपको एक जो क्वेश्चन मैंने आपको पहले बताया था कि लैक्टियल क्या होती है, तो आपको याद रखना है कि जो विलाई जो होती है, विलाई के अंदर क्या होता है, एक तो कैपिलरीज का नेटवर्क होता है और एक लार्ज लिम्फ वेसल होती है, लार्ज लिम्फ वेसल जिसको हम लोग लैक्टियल बोलते हैं, जिसके अंदर लिम्फ होता है। तो हमेशा याद रखना कि आपकी जो लैक्टियल होती है वो स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर विलाई के अंदर होती है और उसमें लिम्फ होता है, उसके अंदर लिम्फ होता है because it is a lymphatic vessel. तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अच्छा, एक है कि जो आपके जो ये म्यूकोसल जो एपिथेलियम होता है ना, उस पर ना गॉबलेट सेल्स होती हैं।
ठीक है। और ये गॉबलेट सेल क्या होती हैं, ये म्यूकस सिक्रीट करती हैं जो कि हेल्प करता है लुब्रिकेशन में, ये हमेशा याद रखना है, ठीक है। देखो ये एक स्ट्रक्चर है म्यूकोसा का, तो म्यूकोसा में ये कुछ सेल्स हैं जिनके ब्लू न्यूक्लियस दिख रहा है आपको। बीच बीच में देखो ये जो है ना, मैं ग्रीन कलर से दिखाता हूँ, ये जो है ना इसको बोलते हैं हम लोग गॉबलेट सेल। तो म्यूकोसल सेल्स के बीच बीच में गॉबलेट सेल्स होती हैं और इन गॉबलेट सेल का काम क्या होता है, म्यूकस को सिक्रीट करना। और ये म्यूकस क्या करता है, लुब्रिकेशन में हेल्प करता है। तो ये इंपॉर्टेंट याद रखना है। कोई भी पूछे कि भाई गॉबलेट सेल कहाँ होती है, तो गॉबलेट सेल जो होती हैं वो म्यूकोसा के एपिथेलियम में होती हैं बीच बीच में। ये आपको, ये जो पॉइंट है ये आपको MBBS तक काम आएगा, ओके। उसके बाद क्या होता है कि कुछ ऑर्गन्स हैं जिसके अंदर ना म्यूकोसा में, म्यूकोसा मॉडिफाई हो जाती है। फॉर एग्जांपल देखा जाए स्टमक, तो स्टमक में क्या होता है कि म्यूकोसा जो है ना वो बनाती है क्या, गैस्ट्रिक ग्लैंड बनाती है। म्यूकोसा इस तरीके से फोल्डेड रहती है कि वो गैस्ट्रिक ग्लैंड, गैस्ट्रिक ग्लैंड वहां पे बना देती है। ऐसे ही हमने पढ़ा था इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन में दो विलाई के बीच, बीच में बेस के पास एक क्रिप्ट बनती है जिसको हम लोग बोलते हैं क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकन। एक बार इसको रिवाइज कर लेते हैं हम लोग, देख लेते हैं। देखिए ये ये दो, एक ये विलाई है, एक ये विलाई है, नीचे बेस में यहाँ देखिए ये म्यूकोसा का फोल्ड गया और नीचे की तरफ इसने फोल्ड होके बना लिया क्रिप्ट ऑफ लिबरकन। तो ये एक म्यूकोसा का मॉडिफिकेशन ही है, ठीक है, ये आपको बात याद रखनी है। तो स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक ग्लैंड बनती है म्यूकोसा के मॉडिफिकेशन से और स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर बनती है क्रिप्ट्स ऑफ लिबरकन। तो ये आपको हमेशा याद रखना है। एक और पॉइंट NCERT में लिखा हुआ है कि all the four layers show modifications, show modifications in different parts of the alimentary canal. मतलब कि एलिमेंट्री कैनाल के डिफरेंट डिफरेंट पार्ट में ये जो चारों लेयर हैं, मतलब कि mucosa, submucosa, muscularis and serosa, ये कुछ कुछ फॉर्म में मॉडिफाई रहती है। जैसे कि मैंने यहाँ पे बताया कि स्टमक के अंदर म्यूकोसा मॉडिफाइड हो जाती है, फोल्ड बना बना के रूगी बनाती है और गैस्ट्रिक ग्लैंड्स। इसी तरीके से इंटेस्टाइन में बनाती है क्या, विलाई। तो ये पॉइंट भी आपको याद रखना है। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, इसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे हम लोग ये स्टमक का डायग्राम है और स्टमक में जैसा कि मैंने कहा था कि म्यूकोसा जो होती है ना वो फोल्ड के फॉर्म में इस तरीके से रहती है, फोल्ड्स के फॉर्म में। तो दो फोल्ड के बीच में, दो फोल्ड के बीच में क्या बन जाता है, गैस्ट्रिक पिट बन जाता है, गैस्ट्रिक पिट बन जाता है जिसके अंदर गैस्ट्रिक ग्लैंड होती है। ये गैस्ट्रिक पिट बन गया जिसके, जिसके अंदर गैस्ट्रिक, ये पूरी की पूरी गैस्ट्रिक ग्लैंड, गैस्ट्रिक ग्लैंड है। तो कोई भी पूछे कि गैस्ट्रिक ग्लैंड बनती कैसे है, तो गैस्ट्रिक ग्लैंड जो है ना वो म्यूकोसा के फोल्ड के बीच में बनती है, वहां पे गैस्ट्रिक पिट बनता है जिसके बीच में एक गैस्ट्रिक ग्लैंड बनती है। अब इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आता है कि गैस्ट्रिक ग्लैंड के अंदर कौन कौन से इंपॉर्टेंट सेल्स होते हैं, तो सबसे पहले होती है म्यूकोस, म्यूकस सेल्स। ओके, दो तरीके की म्यूकस सेल होती है, एक तो होती है सरफेस म्यूकस सेल और एक होती है नेक म्यूकस सेल। ओके, तो एक होती है आपकी सरफेस म्यूकस सेल और एक होती है नेक म्यूकस सेल। देखिए जो सरफेस पे होगी ऊपर की तरफ उसको हम लोग बोलेंगे सरफेस म्यूकस सेल, और ये नीचे वाले पार्ट को इसको हम लोग इसको हम लोग बोलते हैं neck, neck of the gland. ये ग्लैंड का नेक रीजन है, तो यहाँ पे जो म्यूकस सेल होगी इसको हम लोग बोलेंगे म्यूकस नेक सेल। और म्यूकस सेल का काम क्या होता है? म्यूकस सेल का काम होता है म्यूकस को सिक्रीट करना। ओके, म्यूकस को सिक्रीट करना। तो म्यूकस क्या होता है? हमारे को जो हमारा जो गैस्ट्रिक जो ग्लैंड्स है उनसे गैस्ट्रिक एसिड बनता है, जिससे कि स्टमक को इंजरी हो सकती है, उसको हानि हो सकती है। तो म्यूकस क्या होता है? उसको प्रिवेंट करता है, मतलब कि गैस्ट्रिक एसिड से जो गैस्ट्रिक म्यूकोसा है उसको इंजरी नहीं होने देता। अच्छा, अब नेक्स्ट नेक्स्ट कौन सी सेल्स हैं? तो नेक्स्ट सेल्स होंगी आपकी गैस्ट्रिक ग्लैंड के अंदर पेराइटल सेल। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेल्स हैं पेराइटल सेल्स, ये वाली सेल्स जो पेराइटल सेल्स हैं यहाँ पे हैं। तो भाई एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है कि पेराइटल सेल से क्या क्या सिक्रीट होता है। तो पेराइटल सेल दो इंपॉर्टेंट चीज सिक्रीट करती हैं, एक तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड और दूसरा इंट्रिंसिक फैक्टर। तो हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है एच सी एल, तो कभी भी पूछे कि भाई जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड है वो स्टमक में कहाँ से सिक्रीट होता है, तो वो पेराइटल से, सेल से सिक्रीट होता है। और एक और चीज़ होती है इंट्रिंसिक फैक्टर। इंट्रिंसिक फैक्टर क्या होता है? ये विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन में हेल्प करता है। विटामिन बी ट्वेल्व, कभी भी कोई पूछे कि विटामिन बी ट्वेल्व के एब्जॉर्प्शन के लिए कौन सा फैक्टर चाहिए, तो इंट्रिंसिक फैक्टर, इंट्रिंसिक फैक्टर चाहिए। और वो जो इंट्रिंसिक फैक्टर है वो कहाँ से सिक्रीट होता है, तो इंट्रिंसिक फैक्टर सिक्रीट होता है आपका पेराइटल सेल से। ये इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है, parietal cell of the gastric gland. उसके बाद नेक्स्ट सेल है आपकी चीफ सेल। चीफ सेल होती है, तो चीफ सेल यहाँ पे रहती है, और चीफ सेल से क्या सिक्रीट होता है? चीफ सेल से सिक्रीट होता है पेप्सिनोजन एंड गैस्ट्रिक लाइपेज, मतलब कि एंजाइम, एंजाइम्स जो होते हैं। तो जो गैस्ट्रिक जूस में जो मेजर एंजाइम्स होते हैं that, that is your pepsinogen and gastric lipase, वो सिक्रीट होते हैं चीफ सेल से। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ आप याद रखिएगा। और जो गैस्ट्रिक ग्लैंड का जो बेस होता है वहां पे एक सेल होती है जिसको हम लोग बोलते हैं जी सेल। जी सेल से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन सिक्रीट होता है जिसको हम लोग बोलते हैं गैस्ट्रिन। तो हमेशा कभी भी कोई एमसीक्यू आए कि गैस्ट्रिन हार्मोन कहां से सिक्रीट होता है, तो गैस्ट्रिन हार्मोन ना gastric glands के अंदर जी सेल्स होती हैं वहां से सिक्रीट होता है। कभी भी आप इसको रॉन्ग मत कीजिएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मेरी आपसे फिर से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए और इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thanks for watching my video.